यस सर, एकदम ठीक। Again very very good evening. आज एकदम न्यू चैप्टर, तो बहुत बच्चे न्यू भी होंगे, तो मैं कोशिश करूंगा कि जिनका पुराना चैप्टर अगर अभी तक स्टार्ट नहीं किया है तो इसमें कोई दिक्कत ना आए आपको। चलिए सर करें स्टार्ट। रिकॉर्डिंग भी ऑन कर दो sir. Okay, voice is good, ठीक है, डन है, रिकॉर्डिंग तो डन ही है। सर चैप्टर का नाम बड़ा ही सिंपल है, चैप्टर का नाम है हमारा EBIT। हाँ, चैप्टर का नाम है EBIT और उसके बाद EPS, यानी हमें पहले ये समझना होगा कि EBIT कैसे निकालें और फिर समझना होगा भैया EBIT के बाद EPS निकालें। फिर एनालिसिस का मतलब क्या होता है कि डिटेल में बताएं कि क्या फर्क पड़ रहा है। आपको जैसे दो साल का डेटा दे दिया या दो कंपनी का डेटा दे दिया तो आप एनालिसिस करके बताओ विच वन इज बेस्ट, तो वो चीजें बताना है। तो हम फटाफट से चैप्टर के नाम के हिसाब से EBIT EPS analysis के हिसाब से हम फटाफट से आगे बढ़ते हैं। क्या करा जाए, क्या करा जाए, आगे बढ़ते हैं। तो सर सबसे पहले तो हम समझ लें कि सर EBIT कैसे निकलेगा, एक एग्जाम्पल से आ जाइए। फिर हम आएंगे कि इस चैप्टर में सीखेंगे क्या क्या। पहले EBIT और EPS को फंडामेंटली समझ लें और फिर बात करेंगे इस सब्जेक्ट चैप्टर में है क्या क्या। तो सबसे पहले हमें लेना होता है क्या सर, सेल्स। कोई भी सेल्स होगा वो लेंगे आप, जो भी दे रखा हो। अब सेल्स दो तरीके से दे सकता हो तो हो सकता है, या तो पूरा अमाउंट में दे दे या यूनिट में और सेलिंग प्राइस दे दे। तो अगर अमाउंट में दे दे तो कोई दिक्कत नहीं, अगर यूनिट और सेलिंग प्राइस दे दे, जैसे कि मैंने बोला कि मेरा दस हजार यूनिट है और एक यूनिट जो है वो बीस रुपए का, तो सिंपल मल्टीप्लाई करके आप क्या निकाल सकते हो, सेल। तो सेल का मतलब है जो आपका मल्टीप्लाई वगैरह करके आ जाएगा उसको हम यहाँ पे इसमें से फर्स्ट माइनस करोगे वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट। जब इसमें से आप वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दोगे तो आपके सामने एक रिजल्ट आएगा। जो रिजल्ट आएगा ना उसको हम एफएम में कंट्रीब्यूशन कहेंगे।
उसको कहेंगे कंट्रीब्यूशन। और कंट्रीब्यूशन में से भी आप एक पॉइंट माइनस कर दोगे, दैट इज फिक्स कॉस्ट। अब सर फिक्स कॉस्ट क्या होता है? ऑलवेज क्वेश्चन में गिवन होता है, जो कि हमारे volume of level of sales बढ़ने घटने से कोई फर्क नहीं पड़ता, दैट इज फिक्स कॉस्ट। जब आप फिक्स कॉस्ट भी माइनस करोगे तो एक और रिजल्ट निकल के आएगा, और उस रिजल्ट को क्या बोलोगे सर? उस रिजल्ट को बोलेंगे हम प्रॉफिट या फिर earning before interest and tax, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में ई बी आई टी भी कहते हैं। तो जो ये रिजल्ट निकल के आएगा ये ई बी आई टी, और इसी को हम ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग क्या बोलते हैं? प्रॉफिट। मैं साथ के साथ लिख भी देता हूं, इसी को क्या बोलते हैं हम? ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अच्छा सर, अब अगेन ये जो EBIT आया इसमें से हम माइनस करते हैं इंटरेस्ट। इंटरेस्ट जो भी निकल के आएगा वो माइनस करने के बाद अगेन एक रिजल्ट निकल के आएगा, उस रिजल्ट को अब नाम देंगे हम अर्निंग, अर्निंग बिफोर टैक्स, इसको नाम देंगे अर्निंग बिफोर टैक्स, और शॉर्ट फॉर्म में EBT। हालांकि पिछले चैप्टर में तो बहुत सारे बच्चे जो होंगे उनको पता होगा सर ये सब बातें तो पता है, आगे बढ़ो फटाफट ऐसे बोलेंगे वो तो, लेकिन बहुत सारे बच्चे नए भी हैं तो मैं उनके हिसाब से बिल्कुल बेसिक से कर रहा हूं ताकि उन बच्चों को दिक्कत बिल्कुल भी ना हो। अर्निंग बिफोर टैक्स, जो ये पैसा होता है ना, जो ये अर्निंग बिफोर टैक्स वाला जो पैसा होता है ना, हमें इसको कहते हैं टैक्सेबल इनकम। इसको कई बार हम टैक्सेबल इनकम भी बोल देते हैं। ये वो प्रॉफिट है जिसके ऊपर हमें टैक्स लगाना है। अब हम माइनस कर देंगे इसमें से टैक्स, माइनस कर देंगे टैक्स। जैसे ही हमने यहां पे टैक्स माइनस किया तो इसके बाद जो हमें रिजल्ट मिलेगा वो मिलेगा हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या अर्निंग आफ्टर टैक्स, जिसको हम ई ए टी भी बोलेंगे, जिसको हम ई ए टी भी बोल देंगे। मैं बेसिकली ये स्टेटमेंट, इनकम स्टेटमेंट बना रहा हूं मैं, इनकम स्टेटमेंट। शायद ऊपर विजुअल ना हो तो मैं बता, चलो विजुअल तो है, ये आ गया। एक एग्जाम्पल से समझते हैं, नीचे आते हैं। <clears throat> मान लो सेल्स हजार रुपए है, <clears throat> वेरिएबल कॉस्ट तीन सौ है, तो कंट्रीब्यूशन आएगा सात सौ। ये मान लो दो सौ है तो ये आएगा हमारा पाँच सौ। मान लो इंटरेस्ट दो सौ है तो ये आएगा हमारा तीन सौ। मान लो टैक्स हमारा पचास परसेंट है तो पचास परसेंट इस तीन सौ का पचास परसेंट निकालेंगे डेढ़ सौ, और लास्ट में हम फाइनली आ गए डेढ़ सौ। अब जो पैसा आ गया, अब इस पैसे पे यानी जो ई ए टी होता है, E A T earning after tax, जिसको हम पैट भी बोल देते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इस प्रॉफिट पे दो लोगों का अधिकार है। सर दो लोगों का किस किस का अधिकार है? पहले तो एक ही का बताया था, एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर का। अब कुछ बचा तो बचा खुचा बचेगा इक्विटी शेयर होल्डर का। यानी इस पैसे पे दो लोगों का पूरा पूरा अधिकार है, एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर का और एक इक्विटी शेयर होल्डर का। तो सबसे पहले हम माइनस कर देते हैं सर, माइनस कर देते हैं प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड। अब ये कैसे निकलता है प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, अभी बताएंगे आपको कैसे निकाला जाएगा। ये माइनस किया, अब जो आएगा उसको बोलते हैं earning for equity, earning for equity. क्योंकि मैंने अभी क्या बताया आपको, मैंने यही तो बताया कि ये जो ई ए टी है अगर उसमें से ये माइनस कर दें, घटा दें इस ई ए टी में से, तो जो बचेगा वो तो सारा का सारा इक्विटी शेयर होल्डर का ही पैसा बचेगा। अब इक्विटी शेयर होल्डर इसको लेते हैं नहीं लेते हैं, क्या करते हैं वो उनकी मर्जी है, तो उसको क्या क्या कहेंगे वो भी देख लेंगे हम। चलिए सर, <clears throat> सर प्रेफरेंस डिविडेंड कैसे निकालेंगे ये बताओ। मैंने कहा ten percent preference share capital rupees एक लाख, तो डिविडेंड जो होगा, डिविडेंड जो होगा वो होगा एक लाख रुपए का, जो आगे परसेंटेज है टेन बाय में हंड्रेड, that is आपका आ गया दस हजार। ऐसे निकलेगा प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड। इसके अंदर एक टैक्स फैक्टर भी होता है, वो हम बाद में देख लेंगे, ठीक है ना, अभी नहीं देख रहे उस टैक्स फैक्टर को। डिविडेंड पहले डिविडेंड के ऊपर टैक्स लगा करता था, मतलब कि कंपनी वाले काट के शेयर होल्डर को दिया करते थे, फिर सरकार ने हटा दिया। सरकार इनकम टैक्स के अंदर इतना गड़बड़ करते रहती है ना कि मतलब जो मन में आता है। डिविडेंड हाँ क्लेम, हाँ। तो पहले सीडीटी, आप कॉर्पोरेट अकाउंट में अगर आपने पढ़ा तो कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स मैंने बोला था हट गया हट गया हट गया, तो वो यहाँ पे भी आ गया है, तो वो हम देख लेंगे। तो अगर मैं बोलूं कि चलो डिविडेंड मान लो कि मेरा सौ रुपए का, पचास रुपए का अगर डिविडेंड गया तो मेरा कितना बचा ये सौ रुपए, तो ये बच गया सौ रुपए। तो सर सौ रुपए इक्विटी शेयर होल्डर का है। अब मान लो एक एग्जाम्पल लेता हूं मैं, मान लो मेरे पास number of number of equity share capital holder, जो number of equity share capital है वो है मेरे पास मान लो एक हजार, वो कितने हैं एक हजार। अब मेरे पास दो ऑप्शन हैं, एक हजार। अब मेरे पास दो ऑप्शन है सर, दो ऑप्शन क्या है, नंबर वन के एक हजार, सबसे पहले तो मैं आपको सिखा दूं ऑप्शन बाद में, पहले मैं सिखा दूं अर्निंग पर शेयर क्या होता है। तो अगर आपको ईपीएस निकालना है ना तो यहीं पे निकाल लेंगे हम ईपीएस, यहीं पे निकालेंगे ईपीएस, यहां पे मतलब सर इसी के जस्ट नीचे ईपीएस। तो अब जो ये अर्निंग है ये डिवाइड कर दोगे तो अर्निंग पर शेयर होता है, earning per share is equal to जो ये अर्निंग आया है, जो ये अर्निंग आया है इसको डिवाइड कर दोगे किससे, नंबर ऑफ शेयर से, तो ये ईपीएस आ गया। तो यानी सर पहले अगर मैं ईपीएस निकालना इसी क्वेश्चन का बताऊं तो होगा earning divided by number of shares. तो साहब यहां पे अर्निंग 100 है क्योंकि प्रेफरेंस शेयर के माइनस करने के बाद 100 डिवाइडेड बाय शेयर कितने हैं 1000, तो 0.1 यानी 10 पैसे का हमारा ईपीएस आ गया। 10 पैसे का क्या आ गया अर्निंग पर शेयर। सर अगर मान लो अब बात होती है जो शेयर होल्डर है, इसके तीन फैसले हो सकते हैं शेयर होल्डर के, शेयर होल्डर की फैसले की बात कर रहे हैं सर, इसके तीन फैसले हो सकते हैं। अब इसके पास, इसके पास शेयर होल्डर, क्योंकि मालिक इसके पास सौ रुपए है, इस सौ रुपए के ऊपर ये तीन फैसले ले सकता है। एक फैसला ले सकता है कि इस सौ रुपए को क्या करें, इन्वेस्ट कर दे, इन्वेस्ट कर दे। कब इन्वेस्ट करना है कब नहीं इन्वेस्ट करना है ये भी हम सीखेंगे डिविडेंड डिसीजन वाले चैप्टर के अंदर। तो ये एक इन्वेस्ट कर दे। अगर मान लो ये इसको लगता है कि मैं अपने पास रखूंगा शेयर होल्डर को और मेरे को एफडी मिलेगा दस परसेंट, और अगर इसको मैं दोबारा री इन्वेस्ट कर दूं तो वहां से मुझे पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल सकता है, तो बोलेगा भैया डिविडेंड मत दो, इसको इन्वेस्ट कर दो, यानी इसे कहीं लगा दो, इसे हमें मत दो, इसे इन्वेस्ट कर दो। और ये इन्वेस्ट शेयर होल्डर नहीं करेगा, ये कंपनी करेगा। उसको बोलेंगे भैया हमें नहीं दिया रिटेन अर्निंग, यानी शेयर होल्डर ने मना कर दिया, शेयर होल्डर बोल रहा है हमें नहीं चाहिए ये सौ रुपए, हमें नहीं चाहिए ये सौ रुपए, अपने पास रखो और इसका इस्तेमाल करके बिजनेस के इन्वेस्टमेंट, बिजनेस के एक्सपेंशन पे लगा दो। तो सौ रुपए कंपनी ने क्या करे, बचा लिए, दिए नहीं है, तो दैट इज कॉल, इसे बोलेंगे रिटेन अर्निंग। अब दूसरा मत इसका ये बन सकता है, नहीं भाई नहीं, रिस्की कंपनी लग सकती है, हमें लाओ, हमें पैसा लाओ, हमें पैसा दो। ये बोलेगी हमें पैसा दो, कौन बोलेगा, शेयर होल्डर, हमें पैसा दो। तो ऐसे सिचुएशन में जब ये पैसा मांगेगा तो उसको बोलेंगे डिविडेंड। जब वो बोलेगा नहीं कंपनी तुम पैसे को अपने पास रखो और कंपनी के ग्रोथ पे लगाओ, तो क्या होगा, रिटेन अर्निंग। और जब बोले लाओ हमें पैसा, तो क्या होगा ये। अगर मैं डिविडेंड पर शेयर का फॉर्मूला पूछूं आपसे कि क्या होगा सर डिविडेंड पर शेयर का फॉर्मूला, तो जिसको हम बोलते हैं डीपीएस, तो डीपीएस का फॉर्मूला होगा, डिविडेंड पर शेयर का फॉर्मूला होगा सर क्या होगा sir, DPS is equal to dividend divided by number of shares. तो सर यहां डिविडेंड कितने, सौ बांटेंगे और नंबर ऑफ शेयर हजार है, तो दैट इज 0.1। यानी सर यहां ईपीएस भी 0.1, डीपीएस भी, हाँ भाई हाँ, अगर हम सारा का सारा पैसा डिविडेंड में बांट देते हैं तो EPS is equal to DPS हो जाता है हमारा। तीसरा क्या है भाई इसका, आ, आ, इसका क्या है तीसरा? तीसरा बोलता है कि भैया ऐसा करो ना, कुछ पैसे तो रख लो, यानी ऑप्शन यहां पे तीसरे वाले में कहेगा कुछ पैसे रख लो, कुछ पैसे रख लो, रख लो। सर कितने पैसे रख लें? बोला एक काम करो, कंपनी की इन्वेस्टमेंट भी जरूरी है, कंपनी के भी जरूरी है, तो कुछ पैसे रख लो, यानी तुम रख लो पचास रुपए। तो जो पैसा बोला रख लो, तो ये होगा हमारा रिटेन अर्निंग। और बोलेगा कुछ पैसे दे दो, कुछ पैसे दे दो, यानी वो बोल रहे हैं हमें दे दो, हमें चाहिए ये पैसे, जरूरत है। तो बताओ कितना कुछ पैसा मांग रहा है वो। जब उसने पचास बोला तो भैया कुछ पैसा हो गया ये कितना, फिफ्टी। तो ये जो फिफ्टी हो गया ये क्या हो गया हमारा डिविडेंड। और ये कौन सा डिविडेंड है, प्रेफरेंस डिविडेंड है, इक्विटी डिविडेंड है? इक्विटी। प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड तो भैया यही मिल गया, वो कौन सा डिविडेंड है, इक्विटी। प्रेफरेंस शेयर ऐसा नहीं बोल सकता यार रख लो, वो तो बोलेगा भाई दे दो मेरे को।
कहाँ लिखा प्रेफरेंस शेयर? हाँ डिविडेंड पर शेयर है। चलिए बच्चे कह रहे हैं सर WHATS APP पर क्या चाहिए आपको, भेजा था मैंने। ओके हाँ एक क्वेश्चन आया था मेरे पास, कुछ रेशो पूछ रहे थे, मैंने वॉइस नोट डाला भी था कि क्लास में, आज कर लेंगे उसको डिस्कस। तो हमें अभी तक क्या पता चल पाया, अभी तक पता नहीं कहानी में क्या क्या पता चल पाया। सर अर्निंग पर शेयर कैसे निकालते हैं ये पता चल गया, डीपीएस कैसे निकालते हैं ये पता चल गया, ईपीएस कैसे निकालते हैं ये पता चल गया। तो यही तो सीखना है, हर सवाल में हमें ईपीएस निकाल के बताना है एग्जामिनर को। तो इस चैप्टर के अंदर हमें दो बातें सीखना है, ईपीएस और ईबीआईटी वाले में, ईपीएस और एंड ईबीआईटी। बड़ा छोटा सा चैप्टर है, इस पे दो बातों पे चर्चा होंगी। Number one, calculate earning per share. या तो ये पूछेगा एग्जामिनर आपसे कि भैया अर्निंग पर शेयर सारा डेटा देने के बाद, दूसरा आपसे पूछेगा indifference point, indifference point, difference point. Sir indifference point क्या होता है ये अगली क्लास में बात करेंगे, मैं अभी थोड़ा सा बता देता हूं। वो लेवल जहां पे दो कंपनी के ऐसे लेवल, एक कंपनी ए एक कंपनी बी, या फिर हमारे पास दो प्रपोज प्रपोजल है, ऐसा लेवल बताओ जहां पे हम डेट दें ना दें, हमारा ईपीएस पे ईबीआईटी पे कोई फर्क ना पड़े। ईपीएस मैंने बोल दिया, ईबीआईटी पे कोई फर्क ही ना पड़े। वो लेवल जहां पे डिविडेंड समान रहता है चाहे हमारा कुछ भी हो कंपनी के अंदर, तो वो लेवल है, तो वो इंडिफरेंस पॉइंट। आज ये तो देखो क्या बताऊं मैं आपको, आज हम ये वाले पॉइंट्स को कवर कर रहे हैं, पहले समय बचा तो ये वाले पॉइंट पे आएंगे, यानी दो ही चीज है इस चैप्टर के अंदर। तो क्या सर इसके ऊपर सेपरेट क्वेश्चन आता है? हाँ भाई, इसके ऊपर सेपरेट क्वेश्चन पेपर में पूछा जाएगा। कितने नंबर का पूछा जाएगा? दस नंबर का पूछा जाएगा आपके पेपर में सेपरेट क्वेश्चन, बिल्कुल। तो सर कुछ बच्चे जो पिछली क्लास से आ रहे होंगे, सर तो लीवरेज के अंदर वो भी आएगा क्या? तो इसमें और लीवरेज में चॉइस आ जाएगी कई बार आपको कि या तो ईपीएस कर लो या फिर लीवरेज कर लो, या फिर कई बार मान लो लीवरेज नहीं आए तो ईपीएस आ जाता है, और कई बार ईपीएस नहीं आए तो लीवरेज आ जाता है। तो दोनों ही चैप्टर इंपॉर्टेंट है, अभी तो ऑप्शन पे तो हमें जाना ही नहीं है। तो चलो सर, क्या आप सभी को ये कहानी समझ में आ गई क्या भैया रिटेन अर्निंग क्या है, ईपीएस क्या है, डीपीएस क्या है, कैसे हम प्रेफरेंस शेयर निकालते हैं, कैसे क्या क्या होता है, ये सारी बातें मैंने आपको समझा दी है। आइए चलिए हम आगे, जब तक हम सवाल नहीं कर लेंगे तो हमें पता नहीं चल पाएगा क्या होता है और कैसे कैसे क्या है। ये सारे सवाल जो मैं कराना चाहता हूं और जो मैं कराता भी हूं, ये आपकी किताब का ही सवाल होता है, मैं अपने तरफ से कोई सवाल नहीं लेता। अभी मार्केट में किताब ऑनर्स की तो आ चुकी है, मैं इमेज कल भिजवा दूंगा सभी बच्चों को। लोकली शॉप पे अवेलेबल नहीं हुई अभी जनरली, इनके वेबसाइट पे आ गई है टेक्समैन की, सिर्फ ऑनर्स की।
तो सर दो प्लान है यहां पे, इस प्लान के बारे में भी समझते हैं। प्लान कहता है A B C limited has a current level EBIT एक लाख सॉरी सत्रह लाख। तो सीधा आपको बोल दिया आप ज्यादा सेल वेल के चक्कर में मत पड़ो, हम ये सब घटा वटा के दे रहे हैं आपको, हम बता रहे हैं ईबीआईटी ऑपरेटिंग प्रॉफिट, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट बता दिया कि हम आपको बता रहे हैं कि सत्रह लाख है, बस ये समझो आप। Which likely to be unchanged, बोलता है जो बदलेगा भी नहीं। It has decided raise पांच लाख रुपए, और ये सोच रहा है यार पांच लाख रुपए अलग से चाहिए। यानी क्या कहना चाहता है, हमारा व्यापार चल रहा है, हमारा व्यापार चल रहा है और पहले से ही मेरे व्यापार में दस लाख रुपए का शेयर कैपिटल है और पहले से ही मेरे व्यापार में दो लाख रुपए का मान लेते हैं डिबेंचर है। अब इस व्यापार को एक्सपेंस करने के लिए, इस व्यापार को एक्सपेंड एक्सपेंड करने के लिए अब कंपनी बोलता है कि we needed five lakh rupees extra, we needed five lakh rupees extra. तो भैया अब ये एक्स्ट्रा कहां से लगाए? अब इसके मन में बोल रहा है कि मैं इक्विटी लूं, शेयर कैपिटल में लगाऊं या डिबेंचर में लूं। तो अब यहां पे मन से बात नहीं चलेगा, आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा जहां पे सबसे ज्यादा ईपीएस भैया वो काम करो, शेयर होल्डर को नाराज नहीं करना आपने। तो एक बार सारा डिबेंचर लेके करके देख लेंगे, एक बार सारा इक्विटी लेके करके देख लेंगे, और कई बार तो बोलता है प्रेफरेंस शेयर भी बताओ आप, तो एक एक बार तीनों करके देख लेंगे, जहां सबसे ज्यादा ईपीएस होगा बोलेंगे भैया ये बढ़िया है और इसी को साथ चलो। चलिए आइए देखते हैं। क्वेश्चन में कहता है पांच लाख रुपए की जरूरत पड़ गई कंपनी को। Of the additional capital fund has the identify the two mutually exclusive alternative financial plan. कहता है हमारे पास दो ऑप्शन है, वो चिंतित है कि पांच लाख रुपए कैसे करा जाए। तो पांच लाख रुपए करने के लिए इसके पास दो प्लान है। Number one sir, number one कहता है प्रेजेंट हमारा, पहले अभी प्रेजेंट का तो सुन लो, अभी फिलहाल हम तीन लाख रुपए इक्विटी के साथ काम कर रहे हैं, फिलहाल हम उसके साथ बीस लाख रुपए लोन के साथ काम कर रहे हैं, तीन लाख इक्विटी इंटू में दस करोगे तो तीस लाख हो जाएगा। फिलहाल हम बीस लाख बॉन्ड के साथ काम कर रहे हैं, फिलहाल हम ठीक है, फिलहाल हमारा जो टैक्स रेट है वो है तीस परसेंट और करंट ईबीआईटी सत्रह लाख वो तो पहले ही बता दिया था, और अभी फिलहाल हमारा ईपीएस करंट में चल रहा है ढाई।
तो करंट मार्केट प्राइस मेरे शेयर का 25 है, तो मार्केट प्राइस शेयर का कोई लेना देना नहीं होता हमारे क्वेश्चन के अंदर। हाँ, मार्केट प्राइस पर ईपीएस पूछ ले तो जरूरत पड़ता है, वैसे मार्केट प्राइस का कोई जरूरत नहीं है हमारे इसके अंदर। कहता है अगर ऐसा करें हम बीस हजार इक्विटी शेयर इशू कर दे पच्चीस रुपए के हिसाब से, तो कितने पैसे इकट्ठे होंगे बताना? बीस हजार इंटू पच्चीस, पांच लाख इकट्ठे हो जाएंगे। तो पहले प्लान में ये अपना मन बना रहा है कि मैं ऐसा करता हूं, क्यों ना मैं पांच लाख रुपए का क्या करूं, इक्विटी कर दूं। दूसरे में बोलता है कि यार ये बात नहीं जम रही, तो मैं दूसरा प्लान मेरे दिमाग में चल रहा है कि मैं पांच लाख रुपए का क्या करूं, डिबेंचर ले लूं। कहता है what is the indifference level of EBIT. Question में पूछ लिया कि इंडिफरेंस लेवल ऑफ ईबीआईटी, हालांकि ये मेरा अगले क्लास का मुद्दा है। What are the financial break even level, आप बताइए फाइनेंशियल ब्रेक इवन लेवल क्या है, सब बातों को जानेंगे। प्लॉट ईबीआईटी ईपीएस लाइन, यानी ग्राफ के फॉर्म में बोला है तो ग्राफ वाला भी अगला मुद्दा है। Which alternative financial plan is better, तो इस सवाल के अंदर जैसे मैं फिर दोबारा आऊंगा पीछे इस सवाल पे, इस सवाल में बस मैं आपको यही बताऊंगा ईपीएस के हिसाब से बेस्ट कौन सा है, बस। ना तो मैं इसके अंदर फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट बताऊंगा और ना ही मैं इसके अंदर इनडिफरेंस लेवल बताऊंगा। इसके अंदर सिर्फ मैं बताऊंगा आपको ईपीएस। तो जैसे जैसे हमारी क्लास बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी इन सभी चीजों का नॉलेज होगा, तो एक बार इसको फिर रिमाइंड करके पूरे क्वेश्चंस को सब कुछ करके दिखा देंगे। तो चलिए सर, यानी सर हमारे पास अगर देखा जाए तो प्लान नंबर वन और प्लान नंबर टू, यहां भी सत्रह लाख रुपए का ईबीआईटी। सबसे पहले भाई साहब इसके अंदर से माइनस कर दो आप क्या, interest. Interest plan number one में तो इक्विटी है, यानी अगर यहां पे मैं डिबेंचर की बात करूं प्लान नंबर वन के अंदर डिबेंचर के अंदर, तो मात्र और मात्र पहले से जो था बीस लाख रुपए का ही रहेगा। और दूसरे प्लान की बात करूं तो भैया बीस तो पहले से था, पांच और आपने सरदर्दी ले लिया तो यहां पे पच्चीस लाख रुपए का डिबेंचर हो जाएगा। लेकिन दोनों का रेट भी अलग है, वहां दस था और यहां पे बारह हो जाएगा। तो पहले प्लान के अंदर तो इंटरेस्ट जो आएगा वो सिर्फ और सिर्फ हमारा बीस लाख रुपए पे आएगा और बीस लाख का हमारा सीधा सीधा दस परसेंट लग जाएगा, दैट इज हमारा कितना हो जाएगा सर, दो लाख का हो जाएगा। सर इंटरेस्ट अगर हम प्लान टू की बात करें, अगर इंटरेस्ट की ही बात कर रहे हो, प्लान टू पी टू की बात कर रहे हो, तो सर यहां पे जो होगा वो बीस लाख तो पहले से था और पांच एडिशनल हो गया तो पांच पच्चीस लाख हो जाएगा। तो पच्चीस लाख पे, लेकिन अगर मैं इसको और डिटेल में जाऊं क्योंकि मैं कंफ्यूज बिल्कुल नहीं करना चाहता, तो बीस लाख पे वो लगाएंगे दस परसेंट पुराने वाले पे और पांच लाख जो नए लिए हैं उस पे लगाएंगे बारह परसेंट। तो इसके ऊपर आ जाएगा दैट इज आपका दो लाख रुपए और साठ हजार। तो मैं टोटल करके दिखा देता हूं, दो लाख साठ हजार रुपए। चलो दोनों का इंटरेस्ट तो निकाल पाए हम। इंटरेस्ट निकालते ही हमारे पास जो रिजल्ट मिलता है दैट इज मिलता है EBT, EBT profit before tax या अर्निंग बिफोर टैक्स पंद्रह लाख, और यहां पे जो आया चौदह लाख चालीस हजार।
अब इसमें से माइनस करो टैक्स। क्या सवाल में टैक्स है? जी है टैक्स सर। कितने परसेंट? तीस परसेंट। तो फोर पॉइंट फाइव लाख और तीस परसेंट, चार लाख बत्तीस हजार, चार लाख बत्तीस हजार। ये आ जाएगा हमारा ई बी। अरे ई बी कहां से होगा? ई ए होगा, ई ए टी सही बताया ना, चार बत्तीस माइनस कर देते हैं, ये आ जाएगा दस लाख पचास हजार और ये आ जाएगा चौदह लाख चालीस हजार, दस लाख आठ हजार। सर अब इसमें से प्रेफरेंस शेयर होता तो वो माइनस करते हैं, प्रेफरेंस शेयर है नहीं तो इसी पे निकल जाएगा हमारा E P S. E P S कैसे निकालोगे सर? ई ए टी कह सकते हो आप, इसको डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर। तो आप ध्यान दीजिए प्लान वन के अंदर पहले से हमारे पास तीन तीस हजार शेयर थे, नहीं कितने शेयर थे? तीन लाख शेयर थे। ओहो, पहले से ही हमारे पास कितने थे? तीन लाख शेयर। और प्लान नंबर वन के अंदर हमने न्यू शेयर और फैसला किया कि होगा, और न्यू शेयर कितना होगा और बीस हजार। तो प्लान नंबर वन के अंदर देखा जाए तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल के आया तीन लाख बीस हजार। वही अगर हम प्लान नंबर टू में चले तो हमारा पहले से जो शेयर था that is हमारा था कितने का, तीन लाख, और जो न्यू की बात करें तो न्यू में शेयर आया ही नहीं तो जीरो, तो ये आ गया हमारा कितना, तीन लाख ही शेयर होगा, जो कि हमारे डिवाइड करने में हेल्प करेगा। तो दस लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय तीन लाख बीस हजार, यहाँ पे तो ईपीएस आया three point two eight one two five और ये यहाँ पे शेयर आया हमारा three point three six, three point three six. तो बताओ कौन सा बढ़िया है, लोन ले ले या फिर इक्विटी इशू कर दें? तो जवाब है सर शेयर होल्डर के अगर आप भलाई चाहते हो, उसके ईपीएस पे सारा आपका दामोदार सारा फोकस है, तो आप एक काम करो ना, यहाँ पे क्या ले लो आप, लोन लेके करना आपके लिए ज्यादा फायदेमंद है इंस्टेड ऑफ के आप क्या करो इक्विटी इशू कर दो।
ये three point three six है।
थ्री पॉइंट, अच्छा थ्री थ्री सिक्स हो गया, ये थ्री पॉइंट थ्री सिक्स है ये। चलिए, क्या बात समझ में आई कैसे फैसला लेना है? इस चैप्टर में आपको पहले फैसला लेना सिखाया। जो जो क्वेश्चन में कह रहा है इंडिफरेंस पॉइंट, बहुत छोटे छोटे सवाल हैं ये, इसको ऐसा नहीं है कि हमने छोड़ दिया है, हम आगे बढ़ेंगे फिर पीछे आके मैं आपसे ही होमवर्क में करवा लूंगा ये सारा। तो ये क्या समझ में आया आपको? ग्राफ वगैरह सब कुछ सीख लेंगे, कोई बात नहीं है। क्लियर है क्या सभी स्टूडेंट को ये पॉइंट क्लियर है? बिल्कुल बताइए जल्दी जल्दी।
किसी को डाउट अगर नंबर ऑफ शेयर्स में हो, किसी को डाउट कहीं माइनस प्लस करने में हो, कुछ भी हो तो आप फटाफट बता दीजिए। यस सर क्लियर है। खासकर नए बच्चे, क्योंकि आपकी पहली क्लास हो सकती है आज। सर P2 का ईपीएस फिर से बता दीजिए। P2 का ईपीएस अब मैं यहाँ पे ऐसे नहीं लिखूँगा, P1 का ईपीएस मैं लिख लूँ दस लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय तीन लाख बीस हजार एंड P2 का ईपीएस दस लाख आठ हजार और डिवाइडेड बाय तीन लाख। अब लो जी लो, ये P1 है और ये P2 है, ठीक है, क्लियर।